H D E, ठीक है, B H D E one forty three Premchand, chapter number eight रहेगा, ठीक है, और इसका यूनिट नंबर एट है, ठीक है। पूस की रात कहानी का वाचन, ठीक है, यहाँ पर क्या पूछा गया है कि पूस की रात जो कहानी है उसका वाचन बताओ, ठीक है, थर्ड ईयर का सिलेबस है, ठीक है। कोई कुछ बोल रहा था क्या, बोलिए। इसमें से अगर मैं देखूं तो जो एग्ज़ाम में आता है, ठीक है, अगर मैं एग्ज़ाम की बात करूं तो एट, एट पॉइंट थ्री कहानी का सार बताओ, ठीक है, यानी जो पूस की रात कहानी है उसका सार, सार का मतलब उसका शॉर्ट में बताओ, शॉर्ट स्टोरी हम जिसे बोलते हैं, ठीक है, उसकी शॉर्ट में बता दो, ऐसे आता है। दूसरा जो आएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई संदर्भ सहित व्याख्या, ये वैसे आएगी संदर्भ सहित व्याख्या लिखिए। तो ये दो चीज़ें आपके लिए क्या रहेंगी, इंपॉर्टेंट रहेंगी, ठीक है, यानी कहानी का सार और दूसरा संदर्भ सहित उसकी व्याख्या करने के लिए आएगा, ठीक है। तो इन्हीं दोनों पॉइंट को मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो कहानी पूस की रात कहानी जो आप उसको अगर एट पॉइंट टू में पूस की रात पूरी कहानी को आप पढ़ सकते हैं, एक बार कहानी को ज़रूर एक बार रीड कर लीजिएगा, ठीक है। कहानी वैसे बहुत अच्छी कहानी है, कोई दिक्कत आराम से समझ में आ जाएगी इसमें क्या है। पूरी कहानी जो एक किसान के इर्द गिर्द घूमती है कहानी, ठीक है। हमें क्या पढ़ना है इसमें, ये तीन पार्ट में डिवाइडेड है, ठीक है, जो कहानी है, ठीक है, तीन चार पार्ट में रहेगी, ठीक है। तो उसके बाद जैसे इसमें कहानी का सार लिखने को आता है, ठीक है, तो डायरेक्ट हम सार पर ही चलते हैं क्योंकि सार ही पूछा जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा कहानी का सार, देखिएगा यहाँ पर कहानी के सार में क्या दे रहे हैं, देखिएगा। आपने कहानी को ध्यानपूर्वक पढ़ा होगा, यानी करें जब आप पूरी कहानी को पढ़ लेंगे तो उसके बाद की बात हो रही है, आप समझ गए होंगे कि प्रेमचंद ने कहानी के माध्यम से क्या कहना चाहते हैं। अगर हम बात करें तो प्रेमचंद कहानी के माध्यम से यहाँ पर ये कहने की बात करें कि भाई जो किसान की जो दुर्दशा है वह बड़ी ही दयनीय है, ठीक है, ठीक है। जो फार्मर है वह ब्याज लेकर के क्या करता है, पैसे लेकर के क्या करता है, खेती कर रहा है, लेकिन फिर भी उसका गुजारा नहीं हो पा रहा है, ठीक है। यानी अगर देखोगे तो ज़मींदार हो या साहूकार हो, उसके ब्याज के कर्ज के तले बेचारा दबा चला जा रहा है, ठीक है। ये कहानी का अगर आप सार समझ सकते हो, यानी किसान की दुर्दशा जो है, फार्मर की जो दुर्दशा है, उस पर इन्होंने विस्तार पूर्वक इन्होंने पूरी विवेचना की है किस प्रकार जो किसान बेचारा है एक प्रकार से अपने खेत पर ही मजदूर बन के रह जा रहा है, ठीक है। दूसरा, किसानों की जो दुर्दशा है या किसानों की जो दुर्बलता है, जो गरीबी है, उसका उन्होंने पूरी तरीके से यहाँ पर विस्तार किया है। कहानी पर विस्तृत विचार करने से पहले आइए हम कथा का सार जान ले, ठीक है, यानी कथा का शॉर्ट में जान लेते कैसी कहानी है। पूस की रात कहानी जो है ग्रामीण जीवन से संबंधित, यानी पूस की रात जो पूरी कहानी है ये गांव की कहानी है, ठीक है, गांव से रिलेटेड। इस कहानी का नायक हल्कू नामक किसान है, जो मामूली किसान है, कितना बड़ा किसान है उसका तो कहानी में कहीं जिक्र नहीं किया गया कि भाई उसके पास कितना खेत है, लेकिन किसान है बताया गया है, लेकिन खेत कितना उसका कोई आ, उसके पास थोड़ी सी ज़मीन है जिस पर खेती करके वह गुजारा करता है। यानी हल्कू के पास ऐसा नहीं बहुत बड़ा ज़मींदार है, बहुत बड़ी ज़मीन वमीन नहीं है, क्या है, छोटी सी ज़मीन है या कह सकते हैं हल्की फुल्की ज़मीन है जिस पर वह खेती करके गुजारा, गुजारा का मतलब अपना खाना पीना रोटी रोजी चला रहा है, ठीक है, रोजी रोटी चल रही है। लेकिन खेती करके जो आय होती है, यानी खेती से भैया जो पैसा मिलता है वो सारा क्या है, ऋण देने में निकल जाता है, यानी ब्याज चुकाने में, क्योंकि पैसे लेकर के ही खेती कर रहा है और खेती में बहुत ज़्यादा उत्पादन होता नहीं है, बहुत ज़्यादा लाभ मिलता नहीं है और जो पूरा उत्पादन होता है वो ब्याज देने में चला जाता है, ठीक है। सर्दियों में कंबल खरीदने के लिए उसने मजदूरी करके बड़ी मुश्किल से तीन रुपए इकट्ठे किए। यानी हल्कू की अगर बात करें तो हल्कू ने क्या किया भाई कि बड़ी मुश्किल से क्या किया है, मजदूरी वजदूरी करके तीन रुपए इकट्ठा कर कर रखा है कि भाई कंबल खरीद कर लाएगा, क्योंकि खेत की रखवाली करने जाता है तो वो, वो कंबल ओढ़ लेगा। लेकिन क्या होता है, लेकिन वह तीन रुपए महाजन ले जाता है। महाजन महाजन एक प्रकार से साहूकार को ही महाजन बोला जाता है, ठीक है। ये एरिया एरिया का फ़र्क है, ठीक है, जगह जगह का फ़र्क होता है, हम क्या बोलते हैं, ठीक है। उसकी पत्नी मुन्नी इसका विरोध करती है, किंतु वह अंत में लाचार हो चुका है। यानी कह सकती हो विरोध करती है कि भाई तीन रुपए उनको उठा करके दे दोगे तो सर्दी में ओढ़ोगे क्या, कंबल कहाँ से लेकर के आओगे। लेकिन फिर भी बेचारा क्या करे, अब डेली डेली जो सहना वो आकर के उसके घर पर आ धमकेगा और कोई बार बार उसके घर पर आए वो उसका अच्छा नहीं लगता, इसलिए उसने साहूकार को तीन रुपए दे देता है। हल्कू अपनी फसल की देखभाल के लिए खेत पर जाता है, यानी हल्कू जो है अपनी फसल के लिए खेत पर जाता है। उसके साथ उसका पालती कुत्ता जबरा है, यानी उसने एक भैया कुत्ता पाल रखा है जिसका नाम क्या है, जबरा है। वही अंधकार और अकेलेपन का साथी, यानी हल्कू का अगर कोई साथी है तो वही कुत्ता जो जो है जबरा उसका एक साथी है। पौष का महीना है, माघ और पौष का महीना होता है, ठीक है, यानी ठंड का महीना, ये जनवरी वनवरी का महीना है, ठीक है। ये हिंदी में बोला जाता है, जो हमारे देसी महीने होते हैं उनमें बोला जाता है पौष का महीना, ठीक है। ठंडी हवा बह रही है, यानी ठंडी ठंडी हवा चल रही है। हल्कू के पास चादर के अलावा ओढ़ने को कुछ भी नहीं, यानी हल्कू के पास एक पतली सी चादर बेचारा ले गया, ओढ़ने के लिए कुछ नहीं है। आपको वैसे भी पता होगा कि ठंडी जब पड़ती है दिसंबर में, दिसंबर नहीं जनवरी में ज़्यादा पड़ती है, तो ए, क्या होता है कि भाई चादर से तो काम नहीं चलता, अब भी चादर से तुम काम नहीं चला सकते हैं, ठीक है, आपको ठीक ठाक ओढ़ना पड़ेगा। तो वही कहता कुत्ता, आ, देखो चादर ओढ़ने के कुछ नहीं है, यानी चादर सिर्फ ओढ़ सकता है, चादर के सिवा उसके पास कुछ नहीं। वह कुत्ते के साथ मन बहलाने की कोशिश करता है, यानी उसको ठंड लग रही है फिर भी बेचारा क्या करे, कुत्ते के साथ अपना मन बहला रहा, किंतु ठंड से मुक्ति नहीं मिलती है। तब वह पास क्या करता है, पास आम का बगीचा है भाई, क्योंकि खेत उसके पास बगीचे होते थे। अब तो बड़ी समस्या है कि अब लोगों ने बगीचा वगीचा काट दिया है, जंगल बचे नहीं है, नहीं तो ऐसे होता था जहाँ खेत होते थे वहाँ पर बगीचे भी होते थे, ठीक है। और बगीचे में क्या है कि भाई जो बगीचा होता है वहाँ पर जैसे आम का पेड़ है तो आम की पत्तियाँ गिरी रहती हैं, ठीक है, भाई आम की पत्ती गिरी हुई है।
और आम की जो पत्तियाँ गिरी है उनको क्या करता है, पत्तियों को इकट्ठा करता है और उसमें आग लगा करके अलाव जलाता है, यानी ताकि वो आँच, अलाव की आग उसका शरीर गर्म कर जाता है, उसे राहत मिलती है। यानी आपको आम की पत्तियाँ अगर जलाओगे तो थोड़ी देर के लिए जलेंगी, एक प्रकार से थोड़ी देर आपको राहत मिलेगी। आग बुझ जाने के बाद शरीर की गर्माहट से वह चादर ओढ़ लेता है, यानी थोड़ी देर जब उसके शरीर गर्म हो जाता है, जब वो हाथ सेक लेता है यानी आग जला करके, तो चादर ओढ़ करके गर्माहट से वो ओढ़ करके चादर बैठा रहता है। उधर खेत में नील गाय घुस आई है। नील गाय होती है ये एक प्रकार सा नील गाय को एक समझ लीजिए, अब मैं क्या बताऊँ, ठीक है, गाय नहीं होती है, पहले एक बात ये समझ लो, ये गाय नहीं है, ठीक है, ये दूसरे प्रकार का जानवर होता है जो ज़्यादातर खेतों को चर जाता है, ठीक है। ये खेतों में आता है ज़्यादातर, क्योंकि प्रेमचंद जो कहानी लिख रहे हैं, क्योंकि उनका जो पूरा रीजन है, क्योंकि वो पूरा यूपी और बिहार के रीजन से आते हैं, वहाँ पर नील गाय नाम का एक जानवर है, वहाँ पर नील गाय इसको नहीं बोलते हैं, लेकिन लिखित में हम लोग इसको नील गाय ही बोलते हैं, वो उनके खेत में घुस आया भाई, चर ले, चर ले रहा, ठीक है। जबरा उसकी आहट से सावधान हो जाता, भाई सिंपल सी बात है कि कुत्ता लेकर गया है और कोई भी खेत में आएगा तो उसको सावधान हो जाता है। उन पर वह भूंकता है, भाई कुत्ता तो भूंकने लग जाता है। हल्कू भी, हल्कू को भी लगता है खेत में नील गाय घुस आई है, लेकिन वह बैठा रहता है। अब भाई ठंड लग रही, कहाँ जाए बेचारा। नील गाय खेत चरने लगती है तब भी हल्कू नहीं उठता है। एक बार उठता है तो ठंड का इतना झोंका आता है, बेचारा दोबारा बैठ जाता है। यानी जैसे हल्कू को पता चलता है भैया कि खेत में गाय घुस गई है, तो करता है कि थोड़ा उठता है, लेकिन फिर बेचारा दोबारा बैठ जाता है और अंत में क्या करता है कि चादर तान करके सो जाता है। अब कौन जाए इतना ठंड में, चर रही तो चर जाने दो, ठीक है। वह चिंतित होकर के भी यही कहता है कि अब मजदूरी करके मालगुजारी भरनी पड़ेगी। यानी कह रहा मालगुजारी का मतलब है कि कह रहा है कि भैया जो हमने पैसे लेकर के, ब्याज के पैसे लेकर के खेती किया है, अब उसको जो ब्याज है, जो पैसा है, मजदूरी करके भरनी पड़ेगी। इस पर हल्कू प्रसन्न होकर के कहता है रात को ठंड में तो यहाँ सोना ना पड़ेगा। यानी चलो गाय, गाय ने, सॉरी नील गाय ने खेत चर लिया है, तो अब रखवाली करने के लिए, उसको देखने के लिए तो कोई ज़रूरत है नहीं, रात को आना तो पड़ेगा नहीं, जब रात को आएगा नहीं तो उसको ठंड भी नहीं लगेगा। तो इसलिए कहता है तो चलो अब यहाँ पर ठंडी में आकर के सोना भी नहीं पड़ेगा, और जो महाजन को जो भैया पैसे देने हैं, जो ब्याज ले रखे हैं, उसका मजदूरी करके उसको दे दूंगा। इसी के साथ क्या होती है, कहानी समाप्त हो जाती है। ये पूरी स्टोरी है, शॉर्ट में आप लिखना पड़ता है। आप इसको अपने हिसाब से हेडिंग वेडिंग बना करके आप इसको दो चार पार्ट में, पाँच छः पार्ट में आप डिवाइड करके आप इस स्टोरी को लिख सकते हैं। ज़्यादातर एग्जाम में जो पूछा जाता है वो सार पूछा जा सकता है, सार के सिवा बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं। यही पूछा जाएगा कि भाई कहानी का सार बताइए।
इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ आती है वो होती है कि इसकी संदर्भ सहित व्याख्या बताओ, वो महत्वपूर्ण चीज़ है, ठीक है। भाई संदर्भ सहित व्याख्या कैसे आती है, आपको पता होगा कि जब भी संदर्भ सहित व्याख्या आती है तो उसमें संदर्भ सहित व्याख्या में पाँच छः लाइन लिख करके आता है। क्या आता है? पाँच छः लाइन वो लिख करके देंगे पेपर में जो आपको मिलेगा उसमें पाँच छः लाइन लिखा रहेगा और उसी के अनुसार आपको क्या करनी है, उसकी व्याख्या करनी है, यानी उसका संदर्भ लिखना है, फिर उसका व्याख्या लिखनी है, फिर उसका आगे लिखना है, उसका विशेष जो होता है, ठीक है। देखो जैसे इन्होंने लिख रखा है 8.4 में अगर आप देखोगे तो क्या करें हैं, संदर्भ सहित व्याख्या। तो संदर्भ संदर्भ क्या है, जो पूरा ब्लैक कलर का लिखा हुआ काले कलर का ये पेज ये पेपर में लिख करके इतना आता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर उदाहरण दे रखा है, ठीक है, कितने पेज पर एक बार इनको कम बता देना कितने पेज पर है, ठीक है। देखिएगा जो यहाँ पर लिख करके आएगा उदाहरण नंबर एक का देखिएगा, ठीक है। देखिएगा, जबरा शायद समझ रहा था कि स्वर्ग यही है और हल्कू की पवित्र आत्मा में तो उस कुत्ते की प्रति घृणा की गंध भी न थी, ठीक है। आ, अपने किसी अपने किसी अभिन्न मित्र या भाई की तरह वह इतनी ही तत्परता से गले लगता है। ये जबरा को हल्कू जो प्यार कर रहा है या उसके पास जो है उसको मित्र बनाता है, कुत्ते की एक स्मेल आती है, ठीक है। हल्कू को वो भी महसूस नहीं होती है क्योंकि उसने जबरा को अपना मित्र बना लिया है, ठीक है। वह अपनी दीनता से आहत ना था जिसने आज इस दशा में को पहुंचा दिया, नहीं इस अनोखी मैत्री ने जैसी उसकी आत्मा के सब द्वार खोल दिए और उसका एक एक अणु प्रकाश से चमक रहा था। इतना किताब में भैया लिख, सॉरी, इतना पेपर में, इतना एग्जाम में लिख करके आएगा, ठीक है, इतना परीक्षा में लिख करके आता है, ठीक है। उसके बाद हमें क्या लिखना पड़ेगा, इसका संदर्भ। संदर्भ में मतलब होता है कि ये कहाँ से लिया गया है, कौन से चैप्टर से है, कौन सी किताब से उसको लिखते हैं। देखो क्या करें, और निम्नलिखित उदाहरण प्रेमचंद की कहानी पूस की रात से लिया गया है। इस कहानी में हल्कू किसान अपने खेत की रखवाली कर रहा है और उसके साथ उसका कुत्ता जबरा है। हल्कू ठंड से बचने के लिए जबरा को अपनी गोद में लिटा लेता है। कुत्ते में से गंध आ रही है। भाई जबरे को क्या करता है हल्कू, क्योंकि कुत्ते को भी तो ठंड लग रही है, लेकिन बेचारा क्या करे, लेकिन उस कुत्ते को क्या, जबरा को क्या करता है, वो लिटा लेता है, ठीक है, अपने गोद में। और कुत्ते से गंध भी आ रही है लेकिन उसको कोई भी महसूस नहीं हो रही है, ठीक है, इसको यहाँ पर बताया गया। अब इसी की क्या करनी पड़ेगी, आपको व्याख्या करनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर जैसे व्याख्या की गई, इस व्याख्या को देखिएगा आप, इस व्याख्या को ना आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, ऐसा कोई कहीं जरूरी नहीं, आप अपनी भाषा में, आप अपनी लैंग्वेज में आप उसको कर सकते हैं। देखिएगा, जबरा को अपनी देह से लिपटाकर हल्कू को सुख का अनुभव रहा, यानी हल्कू ने भैया जबरा को क्या कर लिया है, जब अपने ऊपर लिटा लिया है क्योंकि उसको ठंड लग रहा था, यह सुख वस्तुता उसे अकेलेपन, अंधकार और ठंड की रात में जबरा के साथ हल्कू के मन में पैदा हुआ था। यानी हल्कू को क्या लग रहा है, अच्छा लग रहा है कि उसने भाई जबरा को अपनी गोद में लिटा लिया है, क्योंकि इस अकेलेपन में और ठंड में वही उसका साथी है। हल हल्कू में ऊंच नीच का ही नहीं, मनुष्य और पशु का भी भेद नहीं। यानी हल्कू को अगर हम बात करें तो किसी प्रकार का उसमें ऊंच नीच और पशु और जानवर का किसी प्रकार का वह भेद नहीं करता। कौन भैया? हल्कू। वह कुत्ते को उतना ही आत्मीय समझ रहा जितना वह अपने किसी रिश्तेदार मित्र को समझता है। यानी हल्कू की हल्कू की अगर हम बात करें, देखो यहाँ क्या है भाई कि हल्कू जो है, सिंपल सी बातें करें कि वो मनुष्य हो या पशु हो, ठीक है, उसमें किसी प्रकार का वो भेद नहीं करता है। यानी हम तो लोग इंसान में ही ऊंच नीच का भेद करते हैं, लेकिन तो हल्कू जो है पशु और मनुष्य में भी किसी प्रकार का भेद नहीं करता। वह कुत्ते को भी आत्मीय, यानी जो हल्कू है उसको जो उसका जो कुत्ता झबरा है वो एक प्रकार का उसका रिश्तेदार है, जैसे सगा है, इस प्रकार से उसको समझता है। हल्कू गरीब था, ठीक है भाई, गरीब है। हाड़ तोड़ मेहनत, हाड़ तोड़ का मतलब शरीर तोड़ इसको बोलते हैं हमारे यहाँ, ठीक है। हाड़ तोड़ मेहनत के बावजूद भी उसकी ज़िंदगी अभाव से ग्रस्त है, यानी बहुत अभाव में ज़िंदगी उसकी जी रही है, ठीक है। लेकिन गरीबी ने उसकी आत्मा की पवित्रता को कुचला नहीं था, यानी आत्मा उसकी पवित्र थी, ठीक है। ये नहीं था कि भाई गरीबी में वो इंसानियत और समझ उसको भूल गया था, आत्मा नहीं थी उसमें, लेकिन आत्मा उसकी पवित्र थी, ठीक है। इसलिए वह एक जानवर के साथ भी बराबरी और आत्मीय का व्यवहार कर रहा है, यानी कह सकते हैं एक जानवर जो कुत्ता जो जबरा है उसके साथ भी एक आत्मीय व्यवहार यानी इंसानियत का व्यवहार कह सक-, कह सकते हो कर रहा है, उसे अपना मित्र बना सकता है। जबरा के साथ मित्रता ने उसके हृदय को और उदार बना दिया, यानी जबरा के साथ जो हल्कू की मित्रता है उसने उसको और उदार बना दिया है, ठीक है। उसने उसकी आत्मा में जिन भावों का संचार हो रहा है उसके व्यक्तित्व को अलंकृत कर रहा है। जबरा के प्रति हल्कू की इस भावना का असर जब जबरा पर पड़ा है, वह भी हल्कू के प्रति अधिक वफादार हो गया। यानी कह सकते हो कि जिस प्रकार से हल्कू भैया जबरा के प्रति उदार है, उसी प्रकार से कह सकती हूँ कि जबरा भी हल्कू के प्रति हमें उदार नजर आता है, ठीक है। वह भी उसका एक प्रकार का साथी है, जो कहानी की आगे घटनाओं में हमें आगे पता भी चलता कि किस प्रकार से उसके प्रति उसकी वफादारी हमें इस कहानी में दिखाई देती है। यानी हल्कू एक प्रकार से कह सकते हो भाई पशु प्रेमी है, पशुओं के प्रति उसके मन में ये भाव यानी अच्छी भावना है, या उनके प्रति सहानुभूति है पशुओं के प्रति, ठीक है, इस प्रकार से बातें हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, इसको भी, इस चीज़ों को भी आप इसमें एक्सप्लेन कर सकते हो। आगे देखिएगा, विशेष में क्या बताया गया देखिएगा, विशेष जैसे हल्कू गरीबी और ऋण से पूरी तरह से दबा हुआ, यानी हल्कू एक तो गरीब है, ऊपर से इतना ज़्यादा ब्याज ले रखा है, इतना ज़्यादा लोन, लोन हम जिसे बोलते हैं ऋण ले रखा है कि पूरी तरीके से दोनों चीज़ों से गरीबी से दबा हुआ है। अपने खेत की रखवाली करते समय अपने पालतू कुत्ते के साथ उसका व्यवहार किसान के हृदय की उदारता और उच्चता को उजागर कर रहा है। यानी कह रहा है कि अपना गरीबी में भी, ठीक है, और गरीबी अपने खेत की जब रखवाली कर रहा है तो उसका जो कुत्ता है उसके प्रति हल्कू के हृदय में जो प्यार है, जो सम्मान है और जो उदारता है वो हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। दूसरा, हल्कू और जबरा के बीच प्रेमचंद ने अत्यंत प्रेम को यहाँ पर व्यक्त किया है और उसकी भाषिक कौशल को व्यक्त करते हैं। यानी एक कुत्ते के मन में जो भाव है हल्कू के प्रति और एक कुत-, हल्कू के मन में जो कुत्ते के प्रति जबरा के प्रति है और जबरा के प्रति जो हल्कू के मन में है, उस भाव को भी यानी उस भाषिक कौशल को भी प्रेमचंद ने यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया है। इसके लिए प्रेमचंद ने प्रसाद गुण और भाषा युक्त का प्रयोग किया है, ठीक है। अर्थात भाषा भाव को व्यक्त करते हैं, यानी वो भाष भाव के जरिए भाषा को बता रहे हैं। देखो अभी तो हमें पता नहीं चलता ना कि भाई हल्कू के मन में जबरा के प्रति कितने भाव, लेकिन प्रेमचंद अगर यहाँ पर देखोगे तो भाव के जरिए, ठीक है, जिस प्रकार से हल्कू के मन में जबरा के प्रति भाव है उस भाव को प्रेमचंद ने अपनी भाषा में लिखने का प्रयास किया है। ये इसमें विशेष में दो चीज़ें इसमें लिखी गई हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें एक चीज़ और दिया गया है, जैसे इसका संदर्भ सहित व्याख्या आता है, मजूरी हम करें मजा दूसरे लूटें, ठीक है, ये हल्कू की जो पत्नी है उसने बोला है, ठीक है। इसका देखो यहाँ पर संदर्भ दिया गया है, यह उक्ति प्रेमचंद की कहानी पूस की रात से ली गई है। कंबल के लिए बचाए गए तीन रुपए सहना यानी महाजन को चुकाने के बाद पूरी ठंड जो थी, पूरी ठंड में केवल चादर से सहारे हल्कू को खेती की रखवाली करनी है और खेत पर बैठे बैठे हल्कू के मन में कई विचार आ रहे हैं। इस, इसके आपको व्याख्या लिख सकते हो और इसकी सॉरी इसके संदर्भ में ये भी बता सकते हो कि जैसे देखो कोई भी संदर्भ लिखना पड़ेगा ना तो ऑप्शन में लिखा कि निम्नलिखित कहानी हमारी पाठ्य पुस्तक B H D L A और B H D L sorry B H D C, ठीक है, B H D E B H D one forty three Premchand नामक बुक से ले गया है और चैप्टर नंबर ए है और इसमें इस प्रकार की बातें की गई हैं, ये चीज़ें कही जा रही हैं। इसमें आपको क्या इस संदर्भ में लिखना पड़ेगा, ठीक है, और फिर उसकी हम क्या करेंगे, व्याख्या करेंगे। जैसे यहाँ पर इसकी इन्होंने व्याख्या कर रखी है, देखोगे व्याख्या यहाँ पर देखो व्याख्या, तो संदर्भ लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, संदर्भ बहुत ईजी रहता है, ठीक है। किताब का नाम बताना है, कौन से चैप्टर से लिया गया है और उस चैप्टर में क्या है उसको थोड़ा सा शॉर्ट में बता देना है और फिर उसकी व्याख्या का मतलब उसको पूरे डिटेल में चीज़ें लिखनी है जो आपसे पूछा गया। देखो जो मजदूरी हम करें और मजा मजा कोई और लूटे या दूसरे लूटे, उसकी व्याख्या कैसे बता रहे हैं, देखिएगा। यह छोटी सी युक्ति किसान के जीवन की विडंबना को व्यक्त कर रही है, यानी किस प्रकार से जीवन किसान के जीवन में विडंबना है उसको बता रही हैं। किसान और मजदूर दिन रात मेहनत करते हैं, सही सबको पता, जो किसान है जो मजदूर है दिन रात मेहनत करते हैं, उन्हीं की मेहनत से समाज की ज़रूरतें पूरा हो रही हैं। भाई किसान और मजदूर जो काम करते हैं, ठीक है, लेकिन अपनी मेहनत का लाभ उन्हें वो नहीं उठा पाते हैं। जो कुछ भी मेहनत मजदूरी से हासिल करते हैं वह कर्ज में निकल जाता है। उसके लिए उसके पास हेलो,
सर चैप्टर का नाम।
तो यहाँ पर कह रहे हैं कि एक प्रकार से जिनके लिए भाई जैसे आप बात कर रहे हैं कि जैसे जैसे मजदूर है, किसान है, दिन रात वो मेहनत करते रहते हैं, ठीक है, उन्हीं की मेहनत से अगर देखें तो पूरा समाज चलता है, ठीक है। लेकिन किसान मजदूर जितना मेहनत करता है उसको उत-, उसका उतना लाभ नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। जो कुछ भी मेहनत और मजदूरी से हासिल करता है वो पूरा कर्ज चुकाने में निकल जाता है, ठीक है, कर्ज ही देता रहता है हल्को, ठीक है, कर्ज निकालने में। इसके पास पैसा, आ, आ, पास रुपया है जो गरीबी को ब्याज पर देते हैं, वो भी बिना किसी मेहनत किए ब्याज के पैसे पर गरीबों की मेहनत की कमाई लूट रहे हैं। यानी जिन लोगों के पास पैसा है वो क्या करते हैं, गरीबों को ब्याज पर पैसा दे देते हैं और उसी के ब्याज के पैसे पर खा पी रहे हैं, मौज उड़ा रहे हैं, ठीक है। अब बात करूँ जैसे हल्कू है, हल्कू एक गरीब किसान है, ठीक है, ब्याज पर पैसे लेता है और उसी ब्याज, ब्याज, ब्या, क्या करता है, ऋण लेता है और ऋण लेकर के खेती करता है। लेकिन जो सहना है, जो साहूकार है, जिसे हम महाजन करें, महाजन क्या, महाजन के पास इतना पैसा है, महाजन कुछ नहीं करता, सिर्फ अपने पैसे को ब्याज पर लगा देता है, उसी के ब्याज से खा पी रहा है, मज़ा लूट रहा है, किसान मेहनत कर रहा है। इसी के लिए कह रहा कि मज़ा कोई, अ, मजदूरी हम करें, मज़ा कोई और लूटे। इसी संदर्भ में इस बात को कहा गया। यानी किसान तो भाई ब्याज लेकर के या कह सकते हो कि लोन पर पैसे लेकर के या ऋण लेकर के बेचारा खेती करता है, दिन रात मेहनत करता है, लेकिन वो इतना मेहनत करता है। लेकिन वहीं पर जो साहूकार है, जो महाजन है, जो पूंजीपति हम जिसको बोल रहे हैं, अमीर आदमी जो है, जो ब्याज पर पैसे चढ़ाने वाला है, वो सिर्फ ब्याज से जो पैसा आ रहा है उसी से खा पी करके मौज ले रहा है। इसी बात को यहाँ पर कह रहे हैं। ब्याज बढ़ता रहता है और किसान भी का, किसान कभी कर्ज नहीं चुका पाता। यानी उस समय ऐसा होता था भाई मेरे, किसान कभी ब्याज चुका नहीं पाते थे, ठीक है, और म-, काम, मेहनत ही करते रहते थे, ठीक है। इस तरह वह गरीबी और अभाव में ही फंसा रहता है, यानी जो किसान होता है, जबकि उसकी मेहनत की कमाई को लूटने वाले जो किसी तरह की मेहनत नहीं करते हैं, मेहनत करने वालों पर कहीं ज़्यादा आराम करें। यानी कहें किसान जो है जिसने ऋण लेकर के बेचारा इतनी मेहनत कर रहा है, उसे कभी भी आराम नहीं है, सुख नहीं है। लेकिन जो ब्याज पर पैसे चढ़ा रहा है वो ना कभी मेहनत करता है और हमेशा सुखों का ही भोगता है, यानी सुखों का भी भोग कर रहा है। उसी बात को यहाँ पर बताया गया। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा इन्होंने विशेष दिया गया, देखोगे, या छोटी सी युक्ति हमारे समाज के अंतर्मुखी से, उम, अंतर्मुखों को बहुत तीखे रूप में बताएं। नहीं, हमारे समाज में जिस प्रकार का अंतर्विरोध है, ठीक है भाई, किसान मेहनत करता है लेकिन फिर भी उसको जीवन यापन करने के लिए रो-, दो जून की रोटी नहीं मिल पा रही है, मेहनत इतना करता है। और जबकि वही साहूकार जो लोग हैं वो छो-, थोड़ा सा पैसा लगा करके क्या करते हैं, ब्याज पर पैसे देते हैं और उन्हीं की ब्याज से पैसे से खा पी रहे हैं, कुछ मेहनत भी नहीं करते हैं। और किसान जो ब्याज पर पैसे लेकर के खेती कर रहा, मेहनत कर रहा, उसे कोई लाभ नहीं मिलता है, यही बात इसमें की गई। अगला, प्रेमचंद से इतनी महत्वपूर्ण बातें बहुत ही सहज, यानी अगर हम देखें तो प्रेमचंद जो है इतनी महत्वपूर्ण जो बात है, जैसे हम समाज की बात करें, जिस प्रकार से किसानों की बात है, जिस प्रकार से किसान की गरीबी है, दुर्दशा है, बदहाली है, उसको प्रेमचंद इतनी सरल भाषा में इस कहानी के माध्यम से उन्होंने इस चीज़ को व्यक्त किया है, ठीक है। तीसरे इसकी जो सप्रसंग व्याख्या है कि देखिएगा क्या रहेगा, ना जाने कितना बाकी है। तीसरा उदाहरण जो बुक में इतना ही चीज़ें इस ब्लैक में जो लिखा हुआ है बुक में एक एग्जाम में लिखा रहेगा भैया, देखिएगा, ना जाने कितना बाकी है जो किसी तरह से चुकाने नहीं आती, मैं कहती हूँ तुम क्यों नहीं खेती छोड़ देते, मर मर के काम करो, उपज हो तो बाकी दे दो, चलो छुट्टी हुई, बाकी चुकाने के लिए तो हमारा जन्म हुआ है, पेट के लिए मजदूरी करें, ऐसी खेती से बाज आए। ये कौन कर रहा है, मुन्नी बोल रही है, ठीक है, हल्कू के हल्कू को सुना रही है, ठीक है। भाई क्या करे, जो बचता है वो तुम ब्याज पर दे देते हो, हमारा तो जन्म ही मजदूरी करने के लिए हुआ, इतना तो आपके एग्जाम में लिख करके आएगा, उसी की आपको क्या करना है, इसका संदर्भ लिखना है और इसकी क्या करनी है, व्याख्या करनी होगी, ठीक है। देखिए इसकी क्या, इसके यहाँ पर फिर संदर्भ इसका लिखा गया है, देखिएगा, उपयुक्त उदाहरण प्रेमचंद की कहानी पूस की रात से लिया गया है, ठीक है, ठीक है। तो ये क्या करें, ये जो उदाहरण है कहाँ पर से लिया गया है, प्रेमचंद की। देखो सिंपल सा मैंने बताया है, जब भी संदर्भ लिखा जाएगा, जिस जैसा यहाँ पर संदर्भ दे रहे हैं ना, ये पूरी स्टोरी चल रही है तो उस हिसाब से संदर्भ बता रहे हैं, ठीक है। लेकिन हमें जो संदर्भ लिखना है, जैसे मुझे इसका संदर्भ लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा, ध्यान से सुनना। इस संदर्भ को अगर मैं आउटलाइन कर दूँ, ये संदर्भ नहीं बोला मैं, जो संदर्भ बोला उसको सुना। जैसे मुझे लिखना है, मैं क्या लिखूँगा कि उपयुक्त कहानी, कहानी BHDE 143 book से लिया गया है, प्रेमचंद, प्रेमचंद इस चैप्टर का नाम है, यानी क्या बोलूँगा, फिर उसमें क्या बोलोगे, इस कहानी में अगर आप देखोगे तो एक किसान के बारे में चर्चा की गई है जो ब्याज लेकर के क्या करता है, खेती कर रहा है, ठीक है, ब्याज पर पैसे लेकर के खेती करता है, और जो खेती से जो धन आता, जो पैसे आता है, वो ब्याज चुकाने पर चला जा रहा है। इस पर ही उस जो किसान हल्कू है उसकी पत्नी उस पर कटाक्ष करते हुए इस बात को कह रही है, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पर बोला, शुरुआती बात है कि इसमें जो लिखना है आपको शुरू में बताना पड़ेगा कि BHDE 143, ठीक है, 143 प्रेमचंद नामक बुक से लिया गया है, तो ये आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। जैसे तो इन्होंने सिंपल से एक बात लिख दी, प्रेमचंद की कहानी पूस की रात से लिया गया है, ठीक है, तो ये थोड़ा कम पड़ जाएगा, यानी आप उसको थोड़ा बेहतर तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है, ताकि थोड़ा क्योंकि जो मैं बता रहा हूँ आसान है लिखना, ठीक है, ये भी आसान है लिखना, लेकिन ऐसे आप संदर्भ जो आपको लिखना है आप संदर्भ को इसी प्रकार से लिख सकते हैं। यानी कोई भी अगर आप संदर्भ तो बहुत सारे हैं क्योंकि हर एक चैप्टर में इस संदर्भ सहित व्याख्या चलेगी, लेकिन जिस भी चैप्टर में आपको संदर्भ सहित व्याख्या लिखनी है तो इस चीज़ को लिखिएगा। जैसे आप लिख रहे हो BHDE 143 प्रेमचंद नामक हमारी बुक है, इसमें जो चैप्टर नंबर, अगर आपको चैप्टर नंबर याद है तो लिख सकते हो, चैप्टर नंबर एट से लिया गया है और इस चैप्टर नंबर एट में पूस की रात कहानी से लिया गया है, ऐसे आप लिख सकते हैं, बाकायदा चैप्टर से लिख सकते हैं, ठीक है। इसको आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद क्या इसकी व्याख्या की गई है, ठीक है। तो इसकी व्याख्या देखिएगा क्या है। मुन्नी चिंता व्यक्त करते हुए कहती है कि मालूम नहीं कितना कर्ज है, यानी मुन्नी कहती पता नहीं कितना कर्ज है जो खत्म नहीं हो रहा है, चुकने का नाम नहीं लेता है, वही वही खत्म ही नहीं हो रहा है। अगर सारी उपज कर्ज चुकाने में ही जानी है तो इससे बेहतर हम खेती छोड़ दें। करें कि तुम जितना उपज कमाते हो सारा तुम्हें तो ब्याज देने में और कर्ज चुकाने में चला जा रहा है। ऐसी खेती से चिपके रहने का क्या लाभ है भैया? ऐसी खेती करना है जिस जिस खेती तुम करते हो और सारी खेती का जो लाभ होता है वह कर्ज चुकाने में चला जा रहा है, तो ऐसी खेती करने से फ़ायदा क्या है? ऐसी खेती करने से तो हम मजदूरी ही कर लेंगे, ठीक है। क्या लाभ है? कड़ी मेहनत के बाद तो फसल तैयार होती है, किसान का लाभ तो उसकी उपज का ही है, लेकिन वह उपज कर्ज चुकाने में चली जाए तो इतनी मेहनत करने का क्या लाभ लगता है? लगता है जैसे किसान का जन्म तो कर्ज चुकाने के लिए ही हुआ है। तो मुन्नी इस पर कहती है कि भैया ऐसे लगता है कि जैसे हमारे लोगों का जन्म जो है वह कर्ज चुकाने के लिए ही भगवान ने हमारा जन्म कर रखा है, ठीक है। एक क्योंकि एक बार कर्ज लेने के बाद वह कभी कर्ज उतरता ही नहीं है, यानी छूटता ही नहीं है। उसकी उपज महाजन और जमींदार के यहाँ पहुँचती रहती है और स्वयं किसान को अपना और अपने परिवार का भरण पोषण मजदूरी करके सहना पड़ा। यानी करें कि आपने तो एक बार कर्ज लिया, लेकिन उसका जो ब्याज है चुकाए जा रहे हो चुकाए जा रहे हो, कभी कर्ज खत्म ही नहीं हो रहा है, ठीक है। और उसी कर्ज को चुकाने के लिए किसान को मजदूरी तक भी करनी पड़ रही है, ठीक है। और अब जो किसान है वो अपने परिवार का भरण पोषण भी नहीं कर पा रहा है। व्यक्ति किसान या कोई भी काम इसीलिए करता है ताकि वो अपने घर के लोगों का भरण पोषण कर सके, रोजी रोटी भैया सही से चल सके, लेकिन उसका काम, उसका वह काम सिर्फ दूसरों को लाभ पहुंचाए, उसकी मेहनत का थोड़ा सा अंश भी उसके लिए ना बच पाए तो उस काम करते रहने से या उसके साथ रहने से क्या लाभ है? अरे कह रहे हैं कि भैया कि तुम पैसे लेकर के खेती करते हो, मुन्नी करी हल्कू से, ठीक है, पैसे लेकर के ब्याज पे पैसे लेकर के खेती करो, लेकिन जो खेती से आय होती है, जो इनकम होती है, सारा तो तुम्हें ब्याज चुकाने में चला जा रहा है, ब्याज फिर भी नहीं खत्म हो रहा, उसके लिए तुम मजदूरी करते हो, मजदूरी करके भी ब्याज चुका रहे हो, ठीक है, और घर वालों को कोई भी फायदा नहीं है, ठीक है। इससे तो अच्छा तुम वो खेती करना छोड़ ही दो, सीधा मजदूरी ही करो, ठीक है, गलत नहीं करी, सही करी है। इसीलिए मुन्नी कहना चाहती है कि ऐसी खेती जो सिर्फ कर्ज चुकाने में चली जाए उससे तो दूर रहना ही अच्छा है। यानी करे कि जब पूरी खेती से जो उपज आती है तुम सारा ब्याज चुकाने में ही लगा दे रहे हो, ब्याज लेकर के खेती करते हो, तो खेती बंदे कर दो ना। अरे मजदूरी तो तुम्हें वैसी भी करनी है घर वालों पेट चलाने के लिए, तो डायरेक्ट मजदूरी करो, खेती क्यों काम दुनिया भर का क्यों कर रहे हो, उसका टेंशन वाली बात है, ठीक है, टेंशन मत लो, वो वही कह रही है, ठीक है। तो कह रही खेती मत करो, सिंपल सी बात है, खेती को छोड़ दो और डायरेक्ट मजदूरी ही करो, क्योंकि मजदूरी से ही हमारा काम चलना है और एक झंझट वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो यही बातें आप इसको एक्सप्लेन किया गया है। फिर इसमें विशेष में देखो ये क्या लिख, विशेष लिखा गया है, मुन्नी द्वारा व्यक्त किए गए विचार इस कहानी का वैचारिक आधार है, यानी मुन्नी ने इसमें जो विचार दिए हैं उसका वैचारिक आधार है। हल्कू खेती के नष्ट होने पर भी क्यों बैठा रहता है, इसका उत्तर हमें उपयुक्त कथन में मिल जाता है, ठीक है। जैसे कुछ उदाहरण, कुछ कथन यहाँ पर दिए गए, एक जैसे यहाँ पर एक संदर्भ सहित व्याख्या दी गई है, इसको लिखा नहीं गया है। जैसे देखो इन्होंने लिखा नहीं है बट आपको थोड़ा सा हिंट दिया है, आपको खुद करना है। देखो, पूस की अंधेरी रात, आकाश पर तारे भी ठिठुरा, ठिठुरते हुए मालूम होते हैं। हल्कू अपने खेत के किनारे ऊख के पत्तों पर एक छतरी के नीचे बांस के खटोले पर अपनी पुरानी गाढ़े की चादर ओढ़े कांप पड़ा कांप रहा था। खाट के नीचे उसका संगी कुत्ता जबरा पेट में मुंह डाले सर्दी से कूं कूं कर रहा था। दो में से एक को भी नींद नहीं आती थी। इतना लिख दिया है, इसकी आपको क्या करना है, इसकी संदर्भ लिखना है और इसकी आपको व्याख्या और इसका आपको विशेष भी लिखना है। तो इसको आपको स्वयं करना है, खुद करना है, ठीक है। ये भी एग्जाम में आ सकता है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक आपके लिए एग्जाम्पल दे रखा है, ये आपको स्वयं सोल्व करना है, तो ठीक है। एक और दिया है, ठीक है, सोल्व करने के लिए, जैसे दूसरा यहाँ पर दिया गया है, एक घंटा और गुजर गया, रात को शीत की हवा से धकधकाना शुरू किया, हल्कू उठ बैठा और दोनों घुटनों को छाती से मिलाकर सिर में उसमें छिपा लिए, फिर भी ठंड कम ना हुई। ऐसा जान पड़ता कि सारा रक्त जम गया, धमनियों में रक्त की जगह हिम बह रहा है, यानी हिम का मतलब मतलब बर्फ, ठीक है। उनसे झुककर आकाश की ओर देखो, अभी भी कितना रात बाकी है, शताब्दियां अभी आकाश में आधे भी नहीं चढ़ी, ऊपर आ जाए तो कहीं सवेरा होगा, अभी पहर के ऊपर रात है। तो इस ये जो संदर्भ दे रखा है, यानी ये जो दे रखा है इसका भी आपको संदर्भ लिखना है, उसकी व्याख्या, फिर उसका आपको क्या है यहाँ पर विशेष लिखना है। फिर तीसरा भी संदर्भ इसमें दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर देखो जो दिया, थोड़े देर में अलाव जल उठा, उसकी लौ ऊपर वाले वृक्ष की पत्तियों को छूकर भागने लगी। उक्त अस्थिर प्रकाश के बीच बगीचे में विशाल वृक्ष ऐसे मालूम होते हैं मानो उस अथाह अंधकार को अपने सिर पर संभाले हुए हों। अंधकार के उस आनंद सागर से यह प्रकाश एक नौका का समान हिलता मचलता हुआ जान पड़ता है। इस प्रकार से भी आ सकते हैं। जैसे तीन तो इन्होंने लिख करके पूरा बताया था, फिर तीन की इन्होंने आपको दे रखा कि आप इसको कीजिए, ठीक है।
इसका आपको संदर्भ, व्याख्या और विशेष आपको लिखना पड़ेगा। चौथा भी दे रखा है, ठीक है, चौथा को भी इन्होंने काफ़ी बड़ा डिटेल में लिख रखा है, तो आप इनको ज़रूर करके जाइएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें से कुछ भी आपका आ सकता है। पांचवा भी इन्होंने दे रखा है, काफ़ी दे रखे हैं, ठीक है भाई, पांचवा भी इन्होंने दे रखा है, लेकिन बट चौथा और पांचवा जो दे रखा है इतना बड़ा कभी नहीं आता है। पहला, दूसरा, तीसरा जो शुरू में जो मैंने आपको बोल करके बताया उस टाइप की चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो जैसे चौथा पांचवा इतना बड़ा क्योंकि पेपर में देते नहीं, थोड़ा शॉर्ट में ही देते हैं, चौथा पांचवा आ सकता है लेकिन इतना लॉन्ग में नहीं आता, ठीक है। जैसे यहाँ पर जो इस कहानी को पूरा लिखा है, जैसे यहाँ पर स्टार्ट किया गया पांचवा, ठीक है, और यहाँ तक लिखा गया, इतना बड़ा नहीं आता, थोड़ा छोटा करके आता है, ठीक है। तो इसी टाइप से आपकी संदर्भ सहित व्याख्या आ सकती है। तो इस चैप्टर नंबर जो आपका एट रहेगा, इसमें से संदर्भ सहित व्याख्या आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। और चैप्टर नंबर एट का अगर देखो एट पॉइंट फाइव आ गया, क्या है इसका सारांश आ गया है। और इसी के साथ आपकी जो कहानी है, स्टोरी है, लगभग एक समाप्त हो चुकी है। और इसका चैप्टर नंबर जो नाइन है वो भी इसी से रिलेटेड ही रहेगा। क्या है, चैप्टर नंबर नाइन इसी से रिलेटेड ही है, वो भी पूस की रात से ही रिलेटेड चैप्टर रहेगा, ठीक है। तो अगर आपको दोनों क्लासेस देखनी है, पहले आप चैप्टर नंबर एट देखो, फिर चैप्टर नंबर नाइन देखो, तो आपको दोनों अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है।